Hello everyone, this is Manoj Kumari. Welcome in my YouTube channel Maths Friend. And today we are going to start exercise 5.3 and question number 14. देखिए फोर्टीन क्वेश्चन में क्या है, find the sum of the odd numbers between 50 and 0 and 50। हमें ओड नंबर का सम निकालना है जो किसके बीच आते हैं, 0 और 50 के बीच। अब सबसे पहले तो हम इनके बीच ओड नंबर लिख ले। अब कितने का ये हमें एन इसमें नहीं पता, तो देखो ओड नंबर देखो कौन कौन से होंगे। हम एपी बनाते हैं, इसमें एपी क्या हो जाएगी, ओड नंबर कहाँ से स्टार्ट होगा, 1 से, 1 3 5। अब लास्ट का 50 है, 50 तो ओड नंबर है नहीं, तो 49 क्या है, ओड नंबर। अब मैं थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर कर देती हूँ। इवन नंबर क्या होते हैं बेटा, जो 2 से डिवाइड हो, क्या हो, डिवाइड बाई 2। और ओड नंबर क्या होते हैं, ओड नंबर वो होते हैं not divided by 2, not divided by 2। ऐसा नंबर जो 2 से डिवाइड ना हो उसको तो कहेंगे ओड नंबर। और इवन नंबर क्या होता है, जो किससे डिवाइड हो जाए, 2 से डिवाइड हो जाए। ठीक है, अब देखिए ए की वैल्यू कितनी है इसमें, ए की वैल्यू है 1, डी की वैल्यू कितनी है three minus three minus one, तो कितनी आ गई 2। और लास्ट टर्म भी दे रखी है A N, N S term दे रखी है, तो कितनी है 49। अब इसको इसके फॉर्मूले की इक्वल रख देते हैं। ए एन का क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस में N minus one into D, ये क्या होता है, ए एन होता है बेटा। ठीक है, अब ये ए एन का फॉर्मूला है, इसकी जगह वैल्यू पुट करो, ए की जगह कितनी है 1 प्लस में एन माइनस वन, एन हमें पता नहीं है, डी की वैल्यू कितनी है बेटा 2 is equal to A N, A N कितनी दे रखी 49। तो करो इसको solve, N minus one into two forty nine, ये प्लस का है, उधर किसका हो जाएगा माइनस का, तो N minus one into two is equal to कितना 48, टू मल्टीप्लाई में कहाँ जाएगा डिवाइड में, N minus one is equal to forty eight upon में टू, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, तो N minus one is equal to कितना आ जाएगा 24 आ गया। एन की एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी 24 प्लस में 1 is equal to 25, तो एन कितना आ गया 25। तो हमें twenty five S twenty five निकालना है। तो आपके पास दो मेथड है, या तो एस एन का फॉर्मूला रख दो कि N by two two A plus में N minus one into D, लेकिन इसमें हमारे पास लास्ट टर्म भी दे रखी है, तो ए एन है वो एल भी तो होता है, तो हम यू भी कर सकते हैं कि भाई S twenty five is equal to S N का लास्ट टर्म हो तो फॉर्मूला याद है ना बेटा, एन बाई टू और ब्रैकेट में ए प्लस में एल, तो एस ट्वेंटी फाइव तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन में टू, ए की वैल्यू कितनी है 1 है, और एल, एल मतलब ए एन, ए एन कितना दे रखा है हमारे पास 49, एल कितना दे रखा है 49। तो करो इसको 25 अपॉन में टू और ये कितना हो जाएगा फिफ्टी। टू से कट करो, टू टू जा टू फाइव जा, ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा six hundred twenty five. S twenty five का जो सम है वो कितना आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो है ना इजी क्वेश्चन बेटा। तो इसमें हमें क्या बताना था कि ओड नंबर्स का सम बताना था जो कहाँ से कहाँ तक आते हैं, जीरो से फिफ्टी के बीच, लेकिन कितने आते हैं हमें नहीं पता था। तो हमें क्या कर लिया कि भाई ए एन का फॉर्मूला रखे, सबसे पहले हमने एन निकाल लिया। अब एन आने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन है, चाहे तो एस एन का सीधा फॉर्मूला यूज करो, ए और डी का यूज हो जाएगा, या लास्ट टर्म है तो हम एस एन का ये फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं, N by two A plus में एल, जिससे हमारा आंसर कितना आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड आई होप आपको अच्छी समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा।